सब्सक्राइब कीजिए Super Shivani चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट रेसिपी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं शिवानी, आप देख रहे हैं मेरा चैनल Super Shivani. आज मैं शेयर करने वाली हूँ बहुत ही सिंपल रेसिपी जिसका नाम है मसाला सॉल्ट। इस मसाले सॉल्ट को आप काफ़ी दिनों तक स्टोर करके रख सकते हैं और जब भी आपको सलाद या रायता बनाना हो आप इसको ऐड कर सकते हैं और साथ ही ये हमारे सेहत के लिए भी काफ़ी अच्छा होता है। तो चलिए इस मसाला सॉल्ट को हमें कैसे बनाना है इसे देख लेते हैं।
मसाला सॉल्ट यानी कि मसाले वाला नमक बनाने के लिए हमें चाहिए होगा यहाँ पर सौ ग्राम अजवाइन और साथ ही हमें चाहिए होगा यहाँ पर सौ ग्राम जीरा। क्योंकि हमें यहाँ पर सारी चीज़ें रेशियो के अकॉर्डिंग लेनी है, इसलिए आपको यहाँ पर मेजरमेंट को हमेशा ध्यान रखना होगा, नहीं तो आपके मसाला सॉल्ट का जो टेस्ट है वो डिफर कर सकता है। इसलिए आपको इसके रेशियो को हमेशा ध्यान में रखना होगा। मैं यहाँ पर ज़्यादातर चीज़ों का रेशियो जो है हंड्रेड ग्राम ले रही हूँ, इससे आपको समझने में भी आसानी होगी और बनाने में भी आसानी होगी। आप चाहे तो इसे कम क्वान्टिटी में भी प्रिपेयर कर सकते हैं। मैं यहाँ पर ज़्यादा क्वान्टिटी में इसे बनाने वाली हूँ क्योंकि मैं इसका इस्तेमाल ज़्यादा करती हूँ और ये बहुत ही सीक्रेट रेसिपी है, तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करिए क्योंकि बहुत ही ये टेस्ट में अच्छा होता है ये सॉल्ट। तो ठीक है, मैंने यहाँ पर सौ ग्राम जीरा को भी ले लिया है और साथ ही हम यहाँ पर ले लेंगे सौ ग्राम पेपरकॉर्न यानी कि काली मिर्च और इसके साथ ही हम यहाँ पर ले लेंगे सौ ग्राम सौंफ। इन सभी चीज़ों को मैंने यहाँ पर अच्छे से साफ कर लिया है। आप भी इस मसाले सॉल्ट को बनाने से पहले इसे अच्छे से देख लें, कहीं इसमें कोई किनकिन तो नहीं है। अक्सर इन सभी चीज़ों में मिट्टी के छोटे छोटे टुकड़े मिल जाते हैं, इसलिए आप इसे ज़रूर माइंड में रखें। और यहाँ पर सौ ग्राम हमें चाहिए होगा त्रिफला चूर्ण। आप इसे किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं, ये मार्केट में बहुत ही ईजिली अवेलेबल होता है और इसके फायदे बहुत ज़्यादा होते हैं। ये त्रिफला चूर्ण कब्ज दूर करने में और हाजमा सुधारने में और साथ ही आंखों के लिए बहुत लाभदायक होता है, तो इसीलिए मैं इसको रिकमेंड करूंगी कि इसे भी आप इस सॉल्ट में ज़रूर ऐड करें। और मैं इसे अपने सॉल्ट में हमेशा मिक्स करती हूँ क्योंकि हम सभी नॉर्मल रूटीन में इसे लेना तो पसंद करेंगे ही नहीं क्योंकि इसका टेस्ट थोड़ा डिफरेंट होता है और इसीलिए मैं इस सॉल्ट में इसको ऐड कर रही हूँ। और इसे सॉल्ट के टेस्ट में भी बहुत ज़्यादा फर्क नहीं आएगा और उसका टेस्ट अच्छा ही आता है। और इसके साथ ही हमें चाहिए होगा यहाँ पर हाफ के जी ब्लैक सॉल्ट और हाफ के जी हमें चाहिए होगा यहाँ पर सेंधा नमक। आप यहाँ पर सेंधा नमक की जगह पर आप यहाँ पर नॉर्मल सॉल्ट भी ले सकते हैं। सूखा हुआ पुदीना यानी कि मिंट लीव्स जो कि मैंने सुखाकर अच्छे से इसे ग्राइंड कर लिया है और आपको इसे लेना है यहाँ पर पचास ग्राम्स यानी कि हाफ कप। और साथ ही हमें यहाँ पर वन टेबल स्पून हमें चाहिए होगी यहाँ पर हींग, क्योंकि हमें यहाँ पर एक एक करके सारी चीज़ों को अच्छे से ग्राइंड करना है। सबसे पहले इसमें हम सौंफ डालकर अच्छे से ग्राइंड कर लेते हैं इसे। इस सौंफ को अच्छे से डाल देंगे इसी में। अब हम इस जीरे को भी इस ग्राइंडिंग जार में डाल देंगे, अजवाइन को भी जार में डाल देंगे और यहाँ पर काली मिर्च यानी कि पेपर कॉर्न को भी इसमें डाल देंगे। और इसी ग्राइंडिंग जार में हम यहाँ पर हींग को भी डाल देंगे और इस जार को कवर करके हम अच्छे से इसे चर्न कर लेंगे।
और अगर ज़रूरत पड़े तो इसे हम बीच में एक बार चला भी लेंगे और फिर से इसे अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। और ये देखिए, ये अच्छे से ग्राइंड हो चुका है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। मैंने यहाँ पर पहले ही बड़े बोल में जो सेंधा नमक है इसे अच्छे से ट्रांसफ़र कर लिया है। अब हम इसमें बाकी सारी चीज़ें एक एक करके मिक्स करने जा रहे हैं। अब हमने जो सौंफ, जीरा, अजवाइन और काली मिर्च जो हमने ग्राइंड किया हुआ था उसे इस सॉल्ट में ऐड करेंगे और इसे अच्छे से स्टेन भी कर लेंगे पहले हमें। ऐसे ही हमें यहाँ पर इसे अच्छे से स्टेन कर लेना है। आप चाहें तो इसे बिना स्टेन किए हुए भी ऐसे ही डाल सकते हैं इसमें। अब हम इसमें सूखे हुए पुदीने को भी ऐड कर देंगे। अब हम इसमें ब्लैक सॉल्ट यानी कि काले नमक को भी ऐड कर देंगे। और सबसे बाद में जाएगा हमारा त्रिफला जो कि सौ ग्राम है, इसे भी हम इसमें डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम यहाँ पर सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस नमक को आप किसी भी रायते में भी डाल सकते हैं, इससे आपका रायते का टेस्ट बहुत बढ़ जाता है। मैंने यहाँ पर आमचूर पाउडर नहीं इस्तेमाल किया है, आप चाहें तो यहाँ पर इस नमक में आमचूर पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पर आमचूर पाउडर ऐड करेंगे तो इसका टेस्ट चाट मसाले की तरह आएगा। अच्छे से आपको मिक्स कर लेना है इसे। और ये मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और ये हमारा मसाला सॉल्ट जो है बनकर तैयार है। आप इसे किसी भी एयर टाइट कंटेनर में भर करके काफ़ी दिनों तक स्टोर करके रख सकते हैं। और जब भी कभी रायता, सलाद या किसी भी फ्रूट्स के ऊपर आप इसे स्प्रिंकल करके सर्व कर सकते हैं। अगर आप इसे रायते में ऐड करते हैं तो आपका रायते का टेस्ट और भी बढ़ जाता है इससे। आप इसे टिक्की, दही बड़ा किसी के ऊपर भी स्प्रिंकल कर सकते हैं, क्योंकि ये सॉल्ट खाने में तो टेस्टी लगता ही है। आपने देखा मैंने कितनी इंपॉर्टेंट चीज़ें इसमें ऐड की हैं, तो साथ ही ये हेल्दी भी होता है। तो आप इसे कब बना रहे हैं, आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो कैसी लगी आपको मेरी ये रेसिपी? अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक और फेसबुक और व्हाट्सएप पर शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि मैं ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो अक्सर लेकर आती रहती हूँ। आप मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। मेरा फेसबुक पेज है Super Shivani और मेरी इंस्टाग्राम आईडी है शिवानी सुपर, तो मुझे ज़रूर फॉलो करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.
Latest updates के लिए मेरे चैनल Super Shivani को सब्सक्राइब करें और अपनी फेवरेट रेसिपी देखने के लिए वीडियो लिंक्स पर क्लिक करें।